माझी ओ मेरे माझी।
हिंदी फिल्मों के मशहूर संगीतकार SD burman यानी sachin dev बर्मन का जन्म 1 अक्टूबर 1906 को कोमिल्ला में हुआ था। ये जगह अब बांग्लादेश में है। सचिन दा के कंपोज किए गए बेमिसाल गानों से हम खूब वाकिफ हैं। दादा बर्मन ऐसे music director थे जो film में सिचुएशन के हिसाब से म्यूजिक तैयार किया करते थे और फिर गीतकार को कहते थे कि अब इस म्यूजिक के हिसाब से ही गाना लिखो।
पार मेरे साजन है उस पार।
पढ़ाई के दौरान वे अपने पिता से शास्त्रीय संगीत सीखा करते थे। इसके साथ ही उन्होंने उस्ताद बादल खान और भीष्मदेव चट्टोपाध्याय से भी शास्त्रीय संगीत की तालीम ली। धीरे धीरे उनका रुख फिल्मों की तरफ हो गया। 1944 में शशिधर मुखर्जी के कहने पर वे फिल्मिस्तान स्टूडियो गए और फिर film shikari के लिए उन्होंने संगीत दिया। उस film में उस वक्त के सुपरस्टार ashok kumar काम कर रहे थे। SD burman को शुरुआती दौर में सफलता नहीं मिली, जिस वजह से वे वापस मुंबई से कोलकाता लौटना चाहते थे। ऐसे में ashok kumar ने उन्हें रोका और film mashall में संगीत देने के लिए कहा। फिर किस्मत ने बाजी पलटी और ये film हिट हो गई और दादा बर्मन हमेशा के लिए मुंबई में ही रुक गए और फिर वो दौर शुरू हुआ जिसे हम दादा बर्मन का दौर कहते हैं।
गा मेरे मन गा, गा मेरे मन गा, तू गा मेरे मन गा।
देवानंद साहब के साथ उनकी जोड़ी खूब जमी और दादा बर्मन नवकेतन प्रोडक्शन का परमानेंट हिस्सा बन गए। देव साहब के लिए 9 2 11, taxi driver, kala paani, Munim ji, paying guest जैसी कई फिल्मों में दादा बर्मन का संगीत खूब चमका। गुरुदत्त की film pyasa में SD burman ने ऐसा संगीत दिया जो सबकी जुबां पर चढ़ गया।
प्यार को प्यार मिला।
चाहे वो रोमांटिक गाना हो या दर्द भरा कोई गीत या फिर कोई हल्का फुल्का गाना, वे हर सिचुएशन को अच्छी तरह से समझ लिया करते थे।
ये लुटते हुए।
SD burman के संगीत निर्देशन में Lata Mangeshkar, Mohammed Rafi, Geeta Dutt और Kishore Kumar के साथ कई गायकों ने अपनी आवाज का जादू दिखाया था। उन्हें film आराधना के लिए Best Male Playback Singer का National Film Award मिला। वहीं film जिंदगी जिंदगी के लिए Best Music Direction के लिए National Film Award से उन्हें नवाजा गया। कई दफा दादा बर्मन को film फेयर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। साल 1969 में उन्हें पद्मश्री से नवाजा गया। हिंदी फिल्मों के महान गायक Kishore Kumar को घर घर की आवाज बनाने में SD burman का बहुत बड़ा रोल रहा।
SD Burman और निर्देशक ऋषिकेश मुखर्जी की जोड़ी भी खूब जमी, चाहे वो film अभिमान हो, चुपके चुपके हो या फिर मिली हो। दादा बर्मन ने 3 दशक के करियर में लगभग 90 फिल्मों के लिए संगीत दिया। भारतीय सिनेमा के इतिहास में संगीतकार sachin dev बर्मन का नाम हमेशा गर्व और सम्मान से लिया जाता है। Entertainment desk, Swaraj Express.